यस बेटा, अब हम करते हैं जी chapter number eleventh. Chapter number बेटा इलेवेंथ ये last है, business studies class plus two, और बुक का जी बेटा आपकी सेकंड पार्ट है बुक का, सेकंड कह लीजिए या फिर बिल्कुल last चैप्टर है, entrepreneurship development concept and process. बेटा आजकल का ये मोस्ट फेमस टॉपिक चला हुआ है एंटरप्रेन्योरशिप का, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, ठीक है जी। 203 पेज पर है, हमने बेटा उठाया हुआ है सबसे पुराना वर्जन, यानी कि बहुत पुरानी बुक है बेटा 12 एंड 13 की, ठीक है जी, 12-13 के सेशन की उठाई है। बेसिकली क्यों लिया बेटा इस बुक को, क्योंकि सीबीएसई सेमेस्टर सिस्टम कर चुकी है और जो एचबीएसई है या फिर राजस्थान बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, ये सभी भी फिर से वापस अपने पुराने सिस्टम पर आने वाले हैं, यानी कि सेमेस्टर सिस्टम पर। यही रीज़न है बेटा मैंने इस बुक को दोबारा से फिर से उठाया है। चलिए देखिए, नेम क्या जी, entrepreneurship development concept and process, उद्यमिता विकास अवधारणा एवं प्रक्रिया। Entrepreneurship is crucial for overall economic development of a nation. उद्यमिता एक राष्ट्र के संपूर्ण आर्थिक विकास के लिए महत्वपूर्ण है। लर्निंग आउटकम्स बेटा क्या रहेंगे इसकी, उद्यमिता की अवधारणा, अर्थ, विशेषताएं, उद्यमिता तथा प्रबंध के मध्य संबंध, दोनों में अंतर, उद्यमिता की आवश्यकता, उद्यमिता के कार्य, उद्यमियों के आर्थिक विकास से जुड़े कार्य, उद्यमियों के अपने उद्यमों के कार्य में कार्य, व्यवसाय स्थापना की प्रक्रिया, उद्यमिता विकास की प्रक्रिया, प्रक्रिया, उद्यमिता सामर्थ्य, उद्यमीय अभिप्रेरणा, उद्यमिता मूल्य एवं दृष्टिकोण, उद्यमिता सफलता के लिए विभिन्न व्यवहारों का चयन। यह बेटा last चैप्टर है। इसके बाद मैं फर्स्ट बुक देख कर उसका भी कोशिश करूंगी कि उसके भी कुछ ना कुछ बेटा अपलोड कर दिए जाए, ठीक है जी। उसका भी फर्स्ट बुक का फर्स्ट पार्ट यानी कि सेमेस्टर फर्स्ट ये लगा लीजिए, एंटरप्रेन्योरशिप का कंसेप्ट बेटा, ठीक है, और इसका डायग्राम आपके एस जो आप, आपका इंग्लिश होता है ना, the person, the process, the outcome, very very interesting बेटा, ग्राफिकली कितना सुंदर इसको वे आउट किया गया, रिप्रेजेंट किया गया। एंटरप्रेन्योरशिप क्या कहता है जी, इसका अभिप्राय उसकी ऐसी प्रक्रिया से है जिसके माध्यम से जोखिमपूर्ण एवं अनिश्चितता की दशाओं में लाभ अर्जित करने के उद्देश्य से एक नई व्यावसायिक इकाई स्थापित की जाती है, ठीक है, ये क्योंकि वो श्योरिटी प्रदान करवाता है। It refers to the process of creating a business unit to earn profit under the conditions of risk and uncertainty. Next देखिए बेटा इसकी करैक्टरिस्टिक्स आ गई जी एंटरप्रेन्योरशिप की, innovations, organisations of production, risk taking, ठीक है जी, relationship between entrepreneurship and management आ गया।
नेक्स्ट है बेटा डेवलपमेंट कंट्रीज़ में और डेवलपिंग, डेवलप, डेवलप्ड जो हो चुकी है, डेवलपिंग जो हो रही हैं, basis of difference, very very interesting. Next बेटा फिर ये, ये देखिए आप टेंथ तक। हाँ जी बेटा ये देखिए eleventh skilled required specialisation. Next है जी नीड फॉर एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है जी। उसके बाद है फंक्शंस ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है जी। कंट्रीब्यूशन टू जी जीडीपी में क्या एंटर उसकी कंट्रीब्यूशन रहता है एंटरप्रेन्योरशिप का, क्योंकि वो श्योरिटी देता है कि अनसर्टनटी में भी, रिस्की पीरियड में भी वो एस्टेब्लिश करके रखेगा, ठीक है जी। जीडीपी क्या होता है बेटा, इसका अभिप्राय किसी देश में एक वर्ष में उत्पादित समस्त वस्तुओं व सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के आयोग के योग से है। It refers to the sum total of the financial value of all the produced goods and services during a year in a country, ठीक है जी। कैपिटल फॉर्मेशन वगैरह हो गया, जनरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट, ये तो सबसे इसका ग्रेट बेनिफिशियल पॉइंट है एंटरप्रेन्योरशिप का। एम्प्लॉयमेंट, रोजगार, रोजगार के अवसर ही अवसर प्रदान करते होते हैं, ठीक है, क्योंकि बिजनेस स्टेबल हो जाता है इससे। चलिए जी सिक्स पॉइंट सेवन्थ देख लीजिए बेटा, एट्थ पॉइंट, ठीक है जी। नेक्स्ट है बेटा फंक्शंस और roles of entrepreneurs in relation to their own enterprise, ठीक है जी। एक्चुअली लेंथ ही चैप्टर है बेटा। चलिए परचेजिंग इनपुट्स, ठीक है। नेक्स्ट है जी बेटा पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन। नेक्स्ट है जी मैनेजमेंट कंट्रोल, थर्ड पॉइंट है। सेकंड था पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन, थर्ड है जी मैनेजमेंट कंट्रोल। फिर है बेटा मैनेजमेंट के टेक्नोलॉजी का क्या कंट्रोल रहता है, ठीक है जी। Process of setting up an enterprise, ठीक है, क्या चाहिए कि अगर एंटरप्राइज बेसिकली होता है कि बिजनेस छोटा होता है, उसी बिजनेस को जब वो काफ़ी लार्ज स्केल पे चला जाता है तो that is known as enterprise, उसको एंटरप्राइज बोल दिया जाता है बस। तो उसमें कैपिटल क्या, मैन पावर क्या, हाई रिस्क हाई प्रॉफिट, सब कुछ हाईएस्ट हो जाता है, ठीक है जी। कमर्शियल फिजिबिलिटी वगैरह आ गया, legal feasibility, commercial approval by funding agencies. Next बेटा क्या है, बिजनेस प्लान। इसका अभिप्राय उद्यमी की कल्पना के औपचारिक लिखित वर्णन से है। It refers to the formal written expression of the entrepreneurial vision, ठीक है। क्या बातें वगैरह लिखी होती है, एग्जीक्यूटिव समरी, बैकग्राउंड, सब कुछ उसमें। बिक्री से प्राप्त यूज ऑफ सेल्स, ठीक है जी, आपके लिए long question, short question, MCQs और वेरी शॉर्ट सब रेडी हो जाएंगे इससे। प्रोसेस ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, अब देखिए ये लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट हो चुका है यहाँ से। पहले ए रोल के according role of entrepreneur factors in entrepreneurship development, ठीक है, पहले ए को पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करा उन्होंने, ए पॉइंट को, फिर उसके बाद बी पॉइंट, बी, बी है जी फैक्टर्स, रोल ऑफ इंडिविजुअल, वो इन्वायरमेंटल, यानी कि हमारी सोसाइटी, समाज, इन्वायरमेंट, मौसम, सब ये क्या इम्पैक्ट करते हैं, ये है जी हमारा इंडिविजुअल यानी कि पर्सनल, ठीक है, पर्सनैलिटी, उसकी कॉम्पिटेंसी, उसका स्किल, उसकी विलिंगनेस क्या इम्पैक्ट करते हैं, वो सब कुछ बताया गया इसमें। ये वेरी वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ठीक है। इंडिविजुअली साउंड होना चाहिए ना एंटरप्रेन्योरशिप, इन्वायरमेंट भी ठीक है, but this is very much interesting topic ये वाला। चलिए, काश, स्वोट, काश, ये सब आपको बेटा रीड किया हुआ है ना, knowledge, attitude, skills, this is a full form of काश, एंटरप्रेन्योरशिप कॉम्पिटेंसीज, बेसिकली उसके अंदर ये सब कुछ होना चाहिए, ये कैपेबिलिटीज़ जो एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है, उसकी ये अलग से डिफरेंट क्वालिटीज़ बताई गई है, टोटल फिफ्टीन क्वालिटीज़ बताई गई है, ये सब कुछ उसके अंदर patience type, efficiency, skill, skill, ठीक है, जिस काम को करने जा रहा है उससे रिलेटेड उसके अंदर प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, स्किल, सब कुछ होना चाहिए। एंटरप्रेन्योरशिप, शियल, एंटरप्रेन्योरियल मोटिवेशन, ठीक है, उसके अंदर मोटिवेशनल पावर भी होनी चाहिए। Need for affiliation, power, autonomy, values and attitude, different different heading देकर फिर उनके अंदर के सब पॉइंट्स दिए हुए हैं। बट अब ये चॉइसेस के रिगार्डिंग है सक्सेस, ठीक है, टू टू अल्टरनेटिव्स है, उसको कौन से वे आउट अडॉप्ट करने चाहिए सो that कि कंपनी ग्रो करे और फुली एस्टेब्लिश रहे। Eleventh, twelfth, thirteen planning period, success planning. चलिए की कंसेप्ट आ गए बेटा। अब summary of the chapter entrepreneurship की समरी में meaning of entrepreneur, entrepreneurship, enterprise, ठीक है जी। एंटरप्रेन्योर इसका अभिप्राय उस व्यक्ति से जो अपनी व्यावसायिक इकाई स्थापित करता है। एंटरप्रेन्योरशिप का अभिप्राय व्यक्ति द्वारा स्वयं की व्यावसायिक इकाई स्थापित करने वाली प्रक्रिया से या प्रोसेस से है। रिजल्ट यानी कि एंटरप्राइज उद्यमिता के परिणाम से है, ठीक है जी।
फंक्शंस, नीड, डिफरेंसेस, डिफरेंसेस आ गए, ठीक है जी, सभी के सभी यहाँ पर फंक्शंस आ गए, टेक्नोलॉजी वगैरह वाले, ठीक है। प्रोसेस ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट आ गया, कॉम्पिटेंसीज आ गई, कैपेबिलिटीज, कॉम्पिटेंसीज आ गई उसकी। अब देखिए जी स्टडी असाइनमेंट के क्वेश्चंस आ गए आपके। Ten marks, four marks, need and functions of entrepreneurship आ गया जी। Process and setting up of enterprise आ गया, ठीक है जी। एंटरप्रेन्योरियल कॉम्पिटेंसीज आ गई, enter entrepreneurial motivation, values and attitude आ गया जी। काश का क्या अर्थ है। अब आ गए जी हमारे वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस, ठीक है जी। What do you mean by entrepreneur, उद्यमी से आप क्या समझते हैं? इसका अभिप्राय उस व्यक्ति से है जो अपनी व्यावसायिक इकाई स्थापित करता है। एंटरप्रेन्योरशिप से क्या अभिप्राय है? उद्यमिता से क्या अभिप्राय है? इसका अभिप्राय एक व्यक्ति द्वारा स्वयं, स्वयं की व्यावसायिक इकाई स्थापित करने वाली प्रक्रिया से है। What is an enterprise, उपक्रम क्या है? इसका अभिप्राय उद्यमिता के परिणाम से है। What is meant by GDP, gross domestic product, इसका अभिप्राय किसी देश में एक वर्ष में उत्पादित समस्त वस्तुओं व सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के योग से है। What is business plan, इसका अभिप्राय उद्यमी की कल्पना के औपचारिक लिखित वर्णन से है। व्यावसायिक योजना क्या है? काश का पूर्ण फुल फॉर्म बताइए। क अ स च, काश। क, क नॉलेज, ए एटीट्यूड, स स्किल, एच हैबिट्स। ये उसके अंदर क्वालिटीज होनी चाहिए ना बेसिकली। डिफाइन एंटरप्रेन्योरशिप वैल्यूज, उद्यमी, उद्यमशीलता मूल्यों का अर्थ बताइए। मूल्यों का अभिप्राय उन सामान्य मान्यताओं से है जिन्हें व्यक्ति अपने व्यवहारों में लाता है। डिफाइन एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, उद्यमिता विकास का उद्यमित उद्यमशीलता विकास की एक परिभाषा दीजिए। उद्यमिता विकास एक जा, विकास एक जानबूझकर किया गया प्रयास है जिसके अंतर्गत लोगों को उद्यमिता को करियर बनाने हेतु जागरूक किया जाता है। ऑब्जेक्टिव टाइप देखिए जी। उद्यमिता का अभिप्राय एक व्यक्ति द्वारा स्वयं की व्यवसायिक इकाई स्थापित करने वाली प्रक्रिया से है। दूसरा, उद्यमिता एक व्यवस्थित, जोखिमपूर्ण, वैध क्रिया है। थर्ड, एक उद्यमी उद्देश्य को पूरा होते देख अभिप्रेरित होता है। फोर्थ, उद्यमिता की आवश्यकता उपरोक्त सभी यानी कि विकास प्रक्रिया को प्रारंभ करने, उसको बनाए रखने के लिए, रोजगार अवसर उपलब्ध करवाने के लिए होती है। फिफ्थ, उद्यमिता विशेषता पिछले वर्ग के जीवन यापन का एक आकर्षक विकल्प है। सिक्स्थ, आर्थिक विकास के लिए उपरोक्त सभी की आवश्यकता होती है, यानी कि आर्थिक विकास के लिए एक्सपेरिमेंटेशन, एक्सप्लोरेशन, डेयरिंग, साहस, अन्वेषण, प्रयोग सभी की जरूरत होती है। नेक्स्ट, वित्तीय व्यवहारिकता का अभिप्राय वित्त से है, वित्तीय व्यवहारिक, ठीक है, फाइनेंशियल बिहेवियर यानी कि वित्त चाहिए, पैसा चाहिए। एट्थ, सामर्थ्य व इच्छा की अधिकतम मात्रा तैयार उद्यमी दर्शाता है। काश में क को सम्मिलित, किसको सम्मिलित नहीं किया जाता, ठीक है, आपको पता है काश का मतलब है नॉलेज, स्किल, हैबिट, एटीट्यूड, तो कैश को इंक्लूड नहीं किया जाता, ये उसकी पर्सनल क्वालिटी से रिलेटेड होती है ना एंटरप्रेन्योर की। टेंथ, एक उद्यमी को अधिकतम सामर्थ्य व न्यूनतम इच्छा की स्थिति में क्षमतावान उद्यमी कहा जाता है। इलेवेंथ, उद्यमिता के परिणाम को निम्न में, निम्न में से क्या कहा जाता है? उपक्रम। ट्वेल्थ, एक विकसित देश में उद्यमी का काम कब समाप्त हुआ माना जाता है? व्यवसाय स्थापित होते ही। थर्टींथ, एक उद्यमी का ध्यान कहाँ केंद्रित होता है? व्यवसाय प्रारंभ करने संबंधी क्रियाओं पर। फोर्टींथ, उद्यमिता निम्न में से किसके लिए रोजगार के अवसर पर उपलब्ध करवाती है? उपरोक्त सभी के लिए, यानी कि उद्यमी के लिए, मध्यस्थों के लिए, आपूर्तिकर्ताओं के लिए। फिफ्टींथ, राज्य की अफसरशाही के साधन उद्यमियों की अपनी उद्यमों की निम्न में से किस भूमिका का उदाहरण है? राजनैतिक प्रशासन। सोलहवां, निम्न में से व्यवसाय स्थापना की प्रक्रिया का प्रथम बिंदु कौन सा है? वातावरण का विश्लेषण। सतारवा, व्यवसाय स्थापना की प्रक्रिया में निम्न में से किस व्यवहारिकता का आलंकन किया जाता है? यानी कि तकनीकी, वित्तीय, आर्थिक, सभी व्यवहारिकता का आलंकन किया जाता है। इसका आंसर डी है सतारवें का। अठारहवां, सामर्थ्य व इच्छा दोनों ही न्यूनतम मात्रा निम्न में से क्या दर्शाती है? उद्यमी तैयार नहीं है, इसका आंसर है जी। ठीक है जी, बस बेटा ये दो रह गए बेटा। एक उद्यमी को अपने निर्णय पर दृढ़ रहना चाहिए, यह निम्न में से किस उद्यमीय सामर्थ्य का अर्थ है? दृढ़ता, दृढ़ रहना चाहिए, दृढ़ता का। ट्वेंटियथ, एक व्यक्ति को निम्न में से कौन सी आवश्यकता अभिप्रेरित करती है? उपरोक्त सभी, यानी कि कार्य सिद्धि, शक्ति, संबंध, संबंधन व स्वतंत्रता। ठीक है जी, बीस में का ये बीस के बेटा आंसर भी दिए हुए हैं। इसी के साथ ही आपका very very interesting topic and chapter इसी के साथ ही बेटा खत्म होता है, और आपकी ये पार्ट बुक सेमेस्टर टू का भी ये भी खत्म होता है। ठीक है बेटा, अब इसके बाद कोशिश करेंगे फर्स्ट बुक के भी अपलोड कर दीजिए। Thank you बेटा, thank you.